हलो एवरिवन, वेलकम टू आर चैनल मील ओम मैनेजर पिछलो वीडियो में हमने बात की थी कि अलग-अलग प्रकार के ग्रेंज कौन से होते हैं आज हम उनी में से एक बकविट की बात करेंगे हम बात करेंगे कि बकविट का ओरिजिन कहा हुआ था इसका कल्टिवेशन कहा की आ जाता है इसकी न्यूट्रिशनल प्रोफाइल की हम बात करेंगे और इसे अपनी डायट में एड करने से क्या फायदे होते हैं और इसकी कॉमें डिशिस कौन सी है इसके बारे में भी हम जानेंगे तो पहले बात करते हैं इसके origin के जैसा कि हमें पता है शुरुवात में कोई भी plant species एक wild species होती है और बाद में हम उसे domesticate करते हैं और फिर हमारे day to day life में यूज करते हैं तो bucket का जो सबसे पहले domestication किया गया था वो था South Eastern Asia में वहाद से फिर ये Tibet, Central Asia Middle East और फिर Europe पहुचा bucket उन शुरुवाती grains में से है जो Europeans ने North America में सबसे पहले introduce किये थे अब बात करते हैं इसके उत्पादन की याने cultivation की तो bucket जो है वो सबसे ज़्यादा produce होता है रशिया में उसके बाद चाइना में और फिर Ukraine और France जैसे countries में इसका production high altitude regions में usually किया जाता है इंडिया में इसका production जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, West Bengal और North East जैसे Assam, अरुनाचल प्रदेश, सिक्किम में होता है South India में तमिल नाडू में इसका production किया जाता है इस map में इन states को दिखाया गया है जो इसका production करते है इसका growing period 10 से 12 हबतों का होता है तो यह एक short seasonal crop हो अब बात करते हैं इसकी nutritional profile की तो अगर हम 100 gram bucket लेते हैं तो उसमें 72% carbohydrates 10% dietary fibers 13% proteins और सिर्फ 3% fats होते हैं रोटीन की बात करें तो इसमें सारे याने पूरे 9 essential amino acids present होते हैं अब कुछ जगे पर आप पढ़ेंगे कि 10 essential amino acids होते हैं पर इसमें जो दसवा है याने arginine वो semi essential होते हैं याने adults की body में वो अपने आपी produce हो जाते हैं सिर्फ children में इसकी requirement होते हैं तो वो semi essential कहलाते हैं minerals पी इसमें बहुत ज़्यादा quantity में होते हैं साथ ही इसमें अलग-अलग प्रकार के micronutrients भी होते हैं इसमें iron, calcium, manganese, magnesium, zinc, copper, selenium, potassium यह होते हैं vitamins भी होते हैं vitamins की quantity minerals जितनी ज़्यादा तो नहीं होते हैं पर यह B vitamins का एक ठीक-ठाक source माना जाता है omega-3, omega-6 fatty acids भी इसमें present होते हैं हाला कि इनकी quantity बहुत ही कम होते हैं अब हम बात करते हैं bucket के health benefit के बारे में पहला, heart के लिए bucket बहुत अच्छा होता है इससे hypertension यानि high BP control में रहता है और LDL cholesterol भी कम रहता है इससे digestion भी अच्छा रहता है इसमें present vitamin B3, carbohydrates, proteins और fats को energy में convert करने में मदद करता है weight को सही level में maintain रखने के लिए भी bucket काफी अच्छा है weight loss के लिए भी एक सबसे अच्छा option माना जाता है bucket gluten free होता है तो जो लोग gluten disorder से परिशान होते उनके लिए भी bucket एक अच्छा option है diabetes में भी ये लाबदायक है जो कि bucket एक complex carbohydrate है इसे digest करने में ज्यादा time लगता है तो ये blood sugar level को ज्यादा समय तक stable रखता है इसका glycemic index भी कम है अब glycemic index के बारे में हम आने वाले किसी वीडियो में समझेंगे छटवा तो ये colon health को भी maintain रखता है आजकल colon health की disorders काफी बढ़ रही है अभी हाली में legendary actor इर्फान खान की death भी colon infections ही हुई थे तो ये colon health को भी maintain रखने में help करता है इसके बाद इसमें antioxidants और phenolic compound होते है जो cancer से हमें बचाते है ये body की immunity को बढ़ाता है साथ ही body की energy levels को भी बढ़ाता है एनेमिया यान हीमोगलोबिन की कमी की risk को भी ये बहुत कम करता है high magnesium होने के कारण bronze के healthy functioning में भी ये help करता है gallstones से भी हमें बचाता है buckwheat में एक routine नाम का bio chemical होता है जो inflammations को कम करता है तो इस वज़े से buckwheat arthritis के दोरन भी अच्छा साबित होता है इसके फायदे तो हमने जान लिए अब बात करते हैं इसके dishes के बार में तो जैसा कि हमें पता है buckwheat को खाना fast के time allow होता है तो इसका नवरात्री के वरत के समय क्राफी प्रयोग होता है कुट्टू के पकोड़े बनते है इससे पुरिया बनती है जैपान, कोरिया में इसके noodles famous है इससे soba noodles कहते है North Eastern States में कुट्टू की रोटी का भी 7 करते है तो इस प्रकार बहुत ही लाबदायक और बहुत ही पौश्टिक बक्विट को हमें अपनी diet में add करना चाहिए और कम से कम हफते में एक बार तो भी इसका 7 हमें जरूर करना चाहिए तो ये था बक्विट के बारे में वीडियो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक शेर और सब्सक्रेब कीज़े